नमस्कार दोस्तों मैं द्रवेश रोबिन अन्गवे फ्रॉम संस्कार न्यानपी समद्रपूर में आज आपको एक स्टोरी बतने वाला हूँ जिसका नाम है समय का सद्धियुपियोग एक दिन की बात है नव्या अपना पाठ पढ़ रही थी तो उसने रोहित को बुला के कहा आओ रोहित हम अपना पाठ पुरा कर लेते हैं तो रोहित बुलता है देखो कितना अच्छा मोसम है मैं तो जला खेल ले तो नव्या ने देखा कि बाहर बहुत जोर का तुफान आ रहा है तो उसने रोहित को आवाज देके कहा आओ रोहित हम अपना पाठ पुरा कर लेते हैं क्योंकि कभी कभी तुफान में बिजली भी जाती है तो थोड़े ही देर बाद बारी शुरी हो गई और रोहित घर आया और देखा कि उसके ही घर के लाइट ने गई थी बलकि उने के पुरे काउं की गई थी तो वो रोते मेरा तो कल एक्जाम है मैं कल एकजाम कैसे तो नम्या केती है आओ मैं तुम्हें अपना पाठ समझा देती हूँ यूकि मैंने सब कुछ पढ़ पढ़ लिया है समय पर तो दोस्तों, moral of the story is कभी भी आज का काम कल पर नहीं डालना चाहिए